हेलो एवरीवन, तो देख सकते हैं आज हम लेके आए हैं Stahl Vinod and Bergner brand का थ्री प्लाई का कढ़ाई जो कि स्टेनलेस स्टील है। इसमें खाना बिल्कुल जलता वगैरह नहीं है, एकदम नॉन स्टिक के तरह काम करता है एंड पूरा हेल्थी कुकवेयर है। तो चलिए आज हम तीनों का कंपेयर करके बताएंगे कि कौन सा आपको बेस्ट है, कौन सा लेना चाहिए, किसका लुक शानदार है, किसमें कुकिंग अच्छी होती है। तो चलिए एक एक करके बताते हैं। तो चैनल पे पहली बार रहता है चैनल को दीजिए सब्सक्राइब एंड वीडियो को दीजिए लाइक। तो चलिए वीडियो को बिना समय के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बर्गनर ब्रांड से स्टार्ट करेंगे। तो देख सकते हैं यह है बर्गनर ब्रांड का जो कि है डीप कढ़ाई 24 सेंटीमीटर डाया का। तो देख सकते हैं हैंडल की बात करें तो काफ़ी शानदार इसका जो हैंडल है, लुक एकदम जो है काफ़ी शानदार देखने को मिलता है। एंड इसका ये वारंटी कार्ड है जिसमें कंपनी की ओर से इसकी वारंटी मिल जाती है जो कि फाइव इयर्स। एंड नीचे देख सकते हैं प्रॉपर आपको जो है Mirror Finish देखने को मिलेगा, अंदर की तरफ आपको वापस मैट फिनिश देखने को मिलेगा। इन तीनों में जो यूज़ किया हुआ है मेटल की बात कर लेता हूँ मैं सबसे पहले। तो इसमें जो यूज़ किया हुआ है नीचे की तरफ आपको जो है 430 ग्रेड का मैग्नेटिक स्टील यूज़ करते हैं जो कि इंडक्शन के लिए काम में आता है, बहुत ही बेटर। एंड इसका जो मटेरियल हो काफ़ी हार्ड होता है जिसकी मदद से इसकी कुकवेयर की लाइफ जो है काफ़ी बढ़िया होती है। एंड अंदर की लेयर होती है वो होती है एल्यूमिनियम लेयर, जिसकी मदद से वो क्या काम करती है कि इवन हीट करती है, सारों तरफ से एक समान हीट करती है, खाना को जलने नहीं देता है, उसकी मदद से वो एल्यूमिनियम लेयर लगे हुए हैं। उसके बाद में सबसे ऊपर का लेयर होता है जो कि हम खाना जिसमें कुक करते हैं, जो कि ये वाला लेयर होता है, ये 304 ग्रेड का फूड ग्रेड स्टेनलेस स्टील है, जिसकी मदद से क्या होता है कि खाना हेल्थी बनता है एंड हेल्थ के लिए भी काफ़ी बढ़िया है। तो ये होगी स्टेनलेस स्टील थ्री प्लाई के लेयर के बारे में, जो कि सभी कुकवेयर जो विनोद का ले लो या फिर आप स्टाल का ले लो, बर्गनर ले लो, तीनों में सिमिलर आपको देखने को मिलेगा। इसमें कोई डिफरेंस नहीं, इसमें सिर्फ आपको डिजाइन का डिफरेंस आएगा एंड वेट का थोड़ा बहुत डिफरेंस आ सकता है। एंड इसका लिड देख सकते हैं काफ़ी शानदार एंड काफ़ी जो है बढ़िया आपको क्वालिटी देखने को मिलेगी, एकदम ए वन फिनिशिंग काफ़ी जो है शानदार है। हम फील करके भी देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग काफ़ी शानदार है, प्रॉपर आपको जो है मैट फिनिश दी हुई है एंड कहीं पे भी शार्पनेस वगैरह नहीं। जो ये हैंडल होते हैं आप सोच रहे होंगे ये गर्म होते हैं, बिल्कुल नहीं, ये गर्म बिल्कुल भी नहीं होते हैं। आप कितना भी टाइम तक इसको कुकिंग करो ये हैंडल जो है कूल ही रहते हैं, गर्म नहीं होता है, सिर्फ आपका कढ़ाई गर्म रहता है, ये वाला गर्म नहीं होता है। तो ठीक है, तो ये हो गया बर्गनर ब्रांड का। अब करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो देख सकते हैं इसकी पैकेजिंग की इस तरह की कुछ आती है। इसकी पैकेजिंग जो है हम विनोद या फिर स्टाल से कंपेयर करेंगे तो इसकी क्वालिटी जो पैकिंग की है काफ़ी शानदार है, यानी कि प्रोडक्ट कहीं से भी आ रहा है तो भी ये डैमेज होने की चांसेस बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इसकी पैकेजिंग काफ़ी मोटी एंड काफ़ी जो है तगड़ी पैकेजिंग की हुई है। प्राइस की बात करूँ तो इसके एमआरपी प्राइस है 3845 जो कि 24 सेंटीमीटर का प्राइस है एंड इसकी कैपेसिटी 2.8 लीटर है। तो इसका अफिलिएट लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पर आप परचेज भी कर सकते हैं अगर आपको परचेज करना था। उससे पहले पूरा वीडियो देख लीजिए, स्टाल और विनोद के बारे में बताते हैं। एंड इसका मॉडल है अर्जेंट।
ठीक है, तो ये हो गया हमारा Bergner का ट्राई प्लाई कढ़ाई। उसके बाद में हम विनोद बताएंगे, उसके बाद में तीनों का वेट भी बताएंगे। तो रुकिए, अभी हम विनोद के बारे में बताते हैं। तो विनोद स्टील तो सेम यूज़ किया हुआ है, मैंने बताया। ये थोड़ी डीप ज़्यादा है, आप देख सकते हैं। कंपेयर करेंगे Bergner से तो एकदम राउंड शेप में आपको जो है देखने को मिल जाता है, एकदम प्रॉपर देख सकते हैं। नीचे से थोड़ा सा फ्लैट दे दिया है। एंड ये भी इंडक्शन में आप वगैरह यूज़ कर सकते हैं। हर कंपनी का कुछ अलग अलग नाम होता है। तो ये जो है विनोद प्लाटिनम सेस मेटल करके लिखते हैं, यानी कि stainless steel, aluminium stainless steel, cess metal यहाँ पे मेंशन भी है नीचे में, आप देख सकते हैं। Stainless steel, aluminium stainless steel. इसका सेंटीमीटर 24 है एंड हैंडल का लुक कुछ डिफरेंट है। एंड ये थोड़ा बल्कि लगता है, यानी कि मुझे थोड़ा हैवी लगता है। या फिर इसमें जो रबिटिंग यूज़ किया हुआ है वो एल्यूमिनियम का किया हुआ है। एंड हम Bergner में देखेंगे, इसमें भी जो है एल्यूमिनियम का रबिटिंग यूज़ किया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो है काफ़ी भारी लग रही है मुझे। एंड इसकी कैपेसिटी थ्री पॉइंट थ्री लीटर है, जो कि हम कंपेयर Bergner से करेंगे तो इसकी कैपेसिटी थोड़ी ज़्यादा है, क्योंकि डीपनेस के हिसाब से इसका साइज़ जो है बढ़ जाता है। एंड ये एक्स्ट्रा डीप भी बोला जा सकता है। अगर आपको थोड़ा इसमें फ्लैट चाहिए तो फ्लैट भी मिल जाएगा, जिसकी कैपेसिटी ऑलमोस्ट 2.5 लीटर के आसपास ही रहेगी। एंड इसका भी हैंडल वगैरह बिल्कुल गर्म नहीं होता है, लेकिन ये थोड़ा आपको बल्कि लगेगा एकदम। आप देख सकते हैं इसका लीड और इसका लीड में आप कंपेयर करेंगे तो ये थोड़ा स्लीक एंड सुंदर दिखता है। ठीक है, तो आप कंपेयर करके ले सकते हैं कि आपको कौन सा पसंद है। एंड इसकी एम आर पी प्राइस है थ्री एट टू जीरो। तो एम आर पी प्राइस तो ऑलमोस्ट आपको जो है सेम देखने को मिलेगी, कोई भी डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा, चाहे आप Bergner लो या विनोद लो। ठीक है, उसके बाद में हम बात करेंगे स्टाल के बारे में। तो ये भी एक डिफरेंट लुक के साथ है। अगर हम तीनों का लुक की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा काफ़ी सुंदर लगता है। अगर हम Bergner से भी कंपेयर करेंगे ना तो ये दोनों जो मॉडल हैं विनोद से काफ़ी अच्छे लुक के साथ देखने को मिलेंगे। एंड इसका लिड एकदम फ्लैट टाइप मिलेगा, राउंड टाइप हैंडल, एंड इसका हैंडल थोड़ा कर्व हुआ, एकदम लेटेस्ट डिजाइन के साथ आपको जो है देखने को मिलेगा। ये है स्टाल ब्रांड का 24 सेंटीमीटर का कढ़ाई। एंड इसमें जो जो स्टील यूज़ किया हुआ है सेम यूज़ किया है, लेकिन इसमें एक और डिफरेंस है जो कि हम दोनों ब्रांड से एक्सेप्ट नहीं कर सकते। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें रबर का दे दिया है, यहाँ पे अदर हैंडल तो गर्म होता ही नहीं है, फिर भी उन्होंने रबर का ग्रिप दे दिया है, पता नहीं क्यों, लेकिन ग्रिप दे दिया है। ये निकलेगा नहीं पता नहीं है, बट अच्छा क्वालिटी दिख रहा है, परफेक्ट फिटिंग किया हुआ है। रवेटिंग जो है एल्यूमिनियम की दे दी गई है एंड स्टेनलेस स्टील, यहाँ पे सीरियल नंबर वगैरह मेंशन है, सभी में ब्रांड में आता है इस तरह से। एंड देख सकते हैं ये कुछ इस तरह का लुक आपको देखने को मिलेगा। तो फिनिशिंग बढ़िया है, विनोद की विनोद की थोड़ी हार्ड लग रही है एंड ब्रेगनर और स्टाइल की थोड़ी जो है काफ़ी फिनिशिंग शाइनी शाइनी सी लगती है। तो चलिए अब बताते हैं स्टाल की प्राइस। तो देख सकते हैं ये है 24 सेंटीमीटर का एंड इसकी जो एमआरपी प्राइस है 3480 है, जो कि हम अगर कंपेयर करेंगे स्टाल या विनोद से तो एमआरपी इसकी ऑलमोस्ट 300 कम है। तो ये है स्टाल का 24 सेंटीमीटर का कढ़ाई। अब बताते हैं इसका तीनों का वेट। तो हमने तराजू ले लिया है एंड तराजू को कर देते हैं ऑन। सबसे पहले Bergner 1.657 Bergner का, उसके बाद में विनोद का 1.698, उसके बाद में स्टाल का 1.6, फर्स्ट सेकंड थर्ड, यानी कि 50 ग्राम का डिफरेंस है, जो कि ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं लग रहा है अगर हम वेट से कम रहे, लेकिन ये बल्कि लग रहा है। मुझे लगा ये सौ डेढ़ सौ दो सौ ग्राम ज़्यादा रहेगा, लेकिन स्टाल से कंपेयर करेंगे तो विनोद का थोड़ा वेट ज़्यादा है। लेकिन मैं मेरी तरफ से बताऊं, ओपिनियन की बात करूं तो बर्गनर या फिर स्टाल आप ले सकते हैं कि उसका लुक काफ़ी शानदार है एंड प्राइस के हिसाब से आप स्टाल भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें चार सौ प्राइस चार सौ पाँच रुपया स्टाल कम गिरेगा। लेकिन डिस्काउंट किस में ज़्यादा है वो आप लिंक से चेकआउट कर सकते हैं कि किसमें कितना ज़्यादा डिस्काउंट है, तो प्राइस के हिसाब से आप ले सकते हैं। क्वालिटी तीनों बढ़िया है, तीनों का स्टेनलेस स्टील काफ़ी गुड क्वालिटी है एंड तीनों में जो मटेरियल यूज़ किया हुआ है एक ही मटेरियल यूज़ किया हुआ है। एंड तीनों की वारंटी की बात करूँ तो तीनों की वारंटी भी फाइव ईयर्स आपको देखने को मिलेगी। एंड ये जो तो ट्रिपल मटेरियल है वो आप हमेशा लो फ्लेम में यूज़ करना है ताकि इसकी लाइफ भी ज़्यादा रहेगी, आपका कुकिंग जो है फास्ट होने वाला है। इसमें जो है थ्री एक्स फास्ट कुकिंग होती है, क्योंकि ये थ्री लेयर में बना है तो कुकिंग जो हीट होता है हीट फास्ट होता है। आप सोच रहे होंगे हैवी ज़्यादा होने से हीट लेट होगा, आपका गैस ज़्यादा वेस्ट होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो है नॉर्मल स्टील से काफ़ी फास्ट तरीके से हीट होता है, कुकिंग करके देता है। तो आपको लो फ्लेम में यूज़ करना है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो कैसा लगा आपको ये कढ़ाई का वीडियो? अच्छा लगा वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलता है शानदार वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।